जो सगी बेनों को जेहरीले कीड़े ने काटा एक की मौत एक कैलाज जारी जेहरीले कीड़े अपने बिलों से बाहर निकलने लगते हैं जिनकी काटने से हर साल में सेगणों लोगों की मौत होती है आज दो सगी बेनों को एक जेहरीले साप ने काट लिया जिससे एक की मौत हो गई तो दूसरी जिन्दिगी और मौत के बीच होस्पिटल में जंग लड़ ही है मामला जनपत हमीरपूर के विबारत अनचेज के अंतरगर्द आने वाले गिराम निवादा का है जहां पर सोते समें दो सगी बेनों को एक साप ने काट लिया जिससे एक की मौत हो गई जबकि दूसरी का इलाज सदर अश्पताल में चल रहा है पिडित परिवार ने बताए कि दोनों पुत्रियां रात में खाना खाने के बाद सोने के लिए चली गई थी दोनों ही बेने एक दूसरे के साथ सो रही थी कि तब ही दोनों बेनों को साप ने काट लिया जब सुबा देखा दोनों ही अचयत अबस्ता में थी जब देखा ग और यह लोगों को अपना निशाना बनाते हैं सेक्डों लोगों की मौत हर साल इन जहरी ले कीड़े के काटने से होती है अब कर दो गटना हुई है कैसे हुई है कि लड़ी है कि लेड़ गई तो उनको काट ली गया किसने काट लिए है कि अजय करुं के शूपा था जब शरफ नेकर फोट लगयान जानागी नवया को हटए को हम जाने को लिए जैन लिए पाई उसको होगा शोत्तों पक्ति अब क्या खारे तोर बच्क स्तियों को तो नचेवें तो इस बच्ची समीद आप के देवर को बच्चीए को और देवर के बच्चे नाम है किना माइक करण जिसकी मौ रतु यान तो उसका क्या vẫn ल्गा पहली समय के इतनी ard चसुन हर अनुम्र कितनी हो भी वह सही यह सकले में और फ्रहुं कर ejes जन्हू श्रतник कभी से कि जो गटना हुए कैसी हुए कि रात में हो गई रात में खाना आना खाके एक दो बज़े अब कहीं सर्फ दोने खत्य लेटी थी और देश को आज लिया तो जान गई और दूसरे को नहीं जान पाया कर दो कर दो के नाम अपका कि पैसे लिए के लिए लेट इसा रपाया ने उन जोना बच्चें कर दोनन गच्चें जोनन गुकाड़ी मैं तक कर दूसरी बच्ची गटना नहीं इए रात ने रात रहा नहीं रात